आप सभी का स्वागत है एक ब्रांड न्यू वीडियो में LearnIT के। तो आज हम पढ़ेंगे टॉपिक टू BIOLOGICAL CLASSIFICATION का, जो unit 2 का पार्ट है class 11th का। तो अभी तक जो हमने पढ़ा है वो है system of classifications, biological classification का क्या इंपॉर्टेंस है, classification क्यों किया जाता है, classification कितने टाइप का है। उसके अंदर हमने पढ़ा था कि 2 kingdom classification, 3 kingdom classification और 5 kingdom classification के बारे में। तो 5 kingdom classification को जो आर एच विटेकर ने दिया था उनको भी हमने 5 में डिवाइड किया था। पहला था monera, protista, फंगाई, plantae और animalia. और इसके पहले वाले टॉपिक में हमने monera को डिटेल में पढ़ा था। अब जो हम पढ़ने वाले हैं वो है हमारा बेसिकली protista. तो पढ़ते हैं हम protista का पहला। अब इसके अंदर कुछ नाम आते हैं अलग-अलग डिफरेंट टाइप के, वो है क्राइसोफाइट्स, डीनोफ्लैजिलेट्स, यूग्लिनॉइड्स, स्लाइम मोल्ड्स और प्रोटोजोन्स। ये सब इकट्ठे होके बनाते हैं protista का एक पूरा किंगडम। अब देखा जाए तो यहाँ पर सारे के सारे ऑर्गेनिज्म यूनिसेलुलर होते हैं, मतलब सिंगल सेल के बने हुए, और कॉलोनियल होते हैं, मतलब कॉलोनीज में रहते हैं, और यूकैरियोट्स होते हैं। सेकंड बात करते हैं तो यहाँ पर जितने भी ऑर्गेनिज्म है वो ज़्यादातर एक्वेटिक होते हैं, मतलब पानी के अंदर रहते हैं और प्लैंकटॉन्स का फॉर्म करते हैं। प्लैंकटॉन्स क्या है, वो इतने छोटे होते हैं कि जो ऑर्गेनिज्म पानी के अंदर रहते हैं वो कितनी बार उनको खा भी लेते हैं। मतलब जो बेसिक फूड की रिक्वायरमेंट होती है, जैसे कि ज़मीन पे हम प्लांट्स को सबसे लोअर लेवल पे मानते हैं जो हमको क्या देगा, फूड प्रोवाइड करेगा, वैसे ही प्लैंकटॉन्स समुद्र के अंदर सबसे लोअर लेवल पे फूड की सारी कमी को पूरा करते हैं। नेक्स्ट बात करते हैं अगर हम मोड ऑफ न्यूट्रिशन के बारे में, तो ये डिफरेंट डिफरेंट काइंड्स का है। पहली बात करें photosynthetic, second is saprophytic, parasitic और होलोजोइक। ये 3-4 मोड हैं इनके अंदर जिसके कारण ये क्या कर सकते हैं, अपना खाना खा सकते हैं। फोटोसिंथेटिक तो हमें पता ही है कि ये क्या होता है, फोटोस मतलब सनलाइट की मदद से अगर आप कोई खाना प्रिपेयर कर लेता है तो उसको बोलते हैं फोटोसिंथेटिक। सेकंड बात करते हैं सेप्रोफाइटिक, जब डेड और डिकेइंग पे हम डिपेंड करें। थर्ड बात है पैरासिटिक, जब हम किसी पे डिपेंड करें, किसी के ऊपर किसी के अंदर रह के उनसे हम जब इंपॉर्टेंट चीज़ लेते हैं फीडिंग के लिए तो उसको कहते हैं पैरासिटिक। और लास्ट आता है होलोजोइक। अब बात करते हैं फ्लैजिला। फ्लैजिला एक पूंछ होती है जिसके कारण एक ऑर्गेनिज्म यूनिसेलुलर जो एक जगह से दूसरी जगह तक स्विम कर सकता है किसी भी एक वाटरी मीडियम में, तो इसको बोलते हैं फ्लैजिला। तो ये प्रोटिस्टास के अंदर बहुत सारों के अंदर प्रेजेंट होता है। जेनेटिक मटेरियल की बात करें, मतलब डीएनए आरएनए की बात करें, तो इसके अंदर दो या दो से ज़्यादा डीएनए के मॉलिक्यूल्स प्रेजेंट होते हैं एक ऑर्गेनिजम्स के अंदर।
थोड़ा और टॉपिक के बारे में बात करते हैं हम protista के अंदर। तो पहला आता है कि जब डायटम्स की बात करते हैं, यानी इनके अंदर आपको डायटम्स भी देखने को मिलेंगे और गोल्डन एल्गे भी देखने को मिलेंगे, जिसको हम एक और नाम से जानते हैं डेस्मिट्स। और बेसिकली ये दोनों जगह रहते हैं, मतलब फ्रेश वाटर में भी मिल जाएंगे आपको और मरीन वाटर के अंदर, मतलब खारे पानी के अंदर भी आपको आसानी से देखने को मिल जाएंगे। अब इनका जो स्ट्रक्चर होता है वो पहले ही पढ़ चुके हैं, यूनिसेलुलर होता है। मोटाइल का मतलब होता है वो एक जगह से दूसरे के आसानी से स्विम कर सकते हैं या जा सकते हैं। किसकी मदद से? फ्लैजिला। अब फ्लैजिला कैसा होता है, तो यहाँ पर सारे फ्लैजिलास बाय फ्लैजिलेटेड होते हैं एंड फोटोसिंथेटिक। बाय फ्लैजिलेटेड का मतलब है यहाँ पर दो फ्लैजिला होते हैं। फ्लैजिला कैसे होगा, एक उनकी जो पूंछ होगी वो लंबी होगी और एक पूंछ जो होगी वो छोटी होगी दूसरे से। फोटोसिंथेटिक प्रोटिस्ट का मतलब होता है ये खुद का खाना खुद बना सकते हैं बहुत सारे। इनका बेसिक कलर जो होता है वो तो होता है गोल्डन ब्राउन, पर ये पीला, हरा, लाल और ब्लू तक में भी एग्जिस्ट आसानी से कर सकते हैं। कुछ डिनोफ्लैजिलेट्स की बात करते हैं जैसे जिम्नोडीनियम एंड गोनालॉक्स, ये बहुत ही ज़्यादा क्वांटिटी में किसी भी सी में उग सकते हैं या डेवलप हो सकते हैं। इसी कारण से कभी-कभी रेड टाइड आती है, मतलब वाटर लाल कलर का दिखने लग जाता है इनकी क्वांटिटी के कारण। तो उस टाइप, उस जगह, उस टाइम को बोलेंगे हम रेड टाइड या उस चीज़ को बोलेंगे रेड टाइड। लास्ट बात करें तो ये फोटोसिंथेटिक की प्रेजेंस में, यानी जब भी सनलाइट रहती है तो ये फोटोसिंथेटिक हो जाते हैं, मतलब फोटोसिंथेसिस की मदद से खाना बना लेते हैं। और जब सनलाइट नहीं होती यानी एब्सेंस हो जाता है तो उस टाइम पे ये प्रेडेटर बन जाते हैं, मतलब शिकारी बन जाते हैं। कुछ एग्जाम्पल्स ये हैं यूग्लिना और प्रेनेमिया। तो अब बात करते हैं हम स्लाइम मोल्ड्स के बारे में। क्या है ये? सेप्रोफाइटिक प्रोटिस्ट हैं जो सड़े हुए या गली हुई लकड़ियों पे या पत्तियों पे अपना गुजारा करते हैं। नेक्स्ट बात करें तो अगर फेवरेबल कंडीशन मिलती है, मतलब अच्छी कंडीशन मिलती है, तो इसके अंदर एक एग्रीगेशन होता है जिसको बोलते हैं प्लास्मोडियम, जो प्रोड्यूस करता है फ्रूटफुल बॉडीज बियरिंग स्पोर्स। अब ये फ्रूटफुल बॉडीज क्या है? ये छोटे-छोटे स्पोर्स होते हैं जो क्या करते हैं, किसी प्लांट के अंदर डिसीज कॉज करते हैं, और ये सिर्फ स्लाइम मोल्ड्स के अंदर ही स्पोर्स प्रेजेंट होते हैं। अभी स्पोर्स के सेल वॉल के अंदर एक स्पेशल मटेरियल से बनी होती है, उस मटेरियल का नाम होता है सेल्यूलोज। अभी जो स्पोर्स हैं वो इधर से उधर कैसे ट्रांसफ़र होते हैं, तो बाय एयर करंट, मतलब हवा की मदद से वो इधर से उधर आसानी से ट्रांसफ़र या डिस्पर्स हो सकते हैं। एग्जाम्पल अगर हम बात करें तो है फाइसेरम और फुलिगो।
नेक्स्ट टॉपिक के बारे में बात करते हैं तो आता है प्रोटोजोन्स। अब प्रोटोजोन्स क्या है? ये हेट्रोट्रॉप्स होते हैं और किसी के ऊपर या किसी के अंदर प्रिडेटर्स या पैरासाइट बन के रहते हैं। अब देखा जाए तो ये सारे प्रोटोजोन्स प्रिमिटिव होते हैं, मतलब बहुत ही पुराने पूर्वज मान सकते हो आप एनिमल्स के। नेक्स्ट बात करते हैं तो अमीबा कैसे फूड लेता है अपनी बॉडी के अंदर, तो फूड लेता है सूडोपोडिया की मदद से, और ये एक स्पेशलिटी है अमीबा की या अमीबॉइड ऑर्गेनिजम्स की। नेक्स्ट बात करें तो फ्लैजिलेटेड प्रोटोजोन्स हमेशा फ्री लिविंग होते हैं या पैरासिटिक होते हैं, और इनके अंदर आपको फ्लैजिला मिलेगा चप्पू के समान पीछे का पोर्शन, जिसके कारण से वो एक जगह से दूसरी जगह फ्रीली मूव कर सकते हैं। नेक्स्ट बात करते हैं तो सीलिएटेड प्रोटोजोन्स की अगर हम बात करें तो वो बेसिकली पूरे के पूरे पानी में ही रहते हैं, मतलब एक्वेटिक होते हैं, और उनकी बॉडी पे उंगलियों के समान प्रोजेक्शंस होते हैं, जिसके कारण वो आसानी से वाटर के अंदर एक जगह से दूसरी जगह मूव कर सकते हैं। लास्ट बात करें तो स्पोरोजोन्स की जब बात करते हैं हम, प्रोटोजोन्स का एक टाइप है, तो इसके अंदर सारे ऑर्गेनिजम्स के अंदर इन्फेक्शियस स्पोर स्टेज आती है इनकी पूरी एक लाइफ साइकिल के अंदर। ये स्पेशलिटी है स्पोरोजोन्स की। अब बात करते हैं हम किंगडम फंगाई के बारे में। तो ये सारे एक्लोरोफिलस होते हैं, मतलब यहाँ पर क्लोरोप्लास्ट प्रेजेंट नहीं होता, मतलब यहाँ पर कोई फोटोसिंथेसिस की प्रोसेस नहीं होती। सेकेंड हेटेरोट्रॉपिक होते हैं, मतलब किसी ना किसी ऑर्गेनिज्म पर डिपेंडेंट होते हैं। स्पोर फॉर्मिंग होता है इनके अंदर, और ये सारे के सारे नॉन वेस्कुलर यूकैरियोटिक ऑर्गेनिज्म कहलाते हैं। इनकी एक सेल वॉल में स्पेशलिटी होती है जिसके अंदर ये बने हुए होते हैं काइटिन या फंगल सेल्यूलोज के। इनका जो रिजर्व फूड मटेरियल होता है जिसके कारण ये फूड इकट्ठा करते हैं वो किस फॉर्म में होता है? ग्लाइकोजन के फॉर्म में होता है। मोड ऑफ न्यूट्रिशन की जहाँ तक बात करें तो सेप्रोफाइटिक, पैरासाइटिक और सिम्बायोटिक के तीन टाइप्स के मोड ऑफ न्यूट्रिशन होते हैं। सेप्रोफाइटिक मतलब किसी दूसरे पे डिपेंडेंट होना, पैरासिटिक मतलब किसी दूसरे ऑर्गेनिज्म के अंदर या ऊपर फीड करना, और सिम्बायोटिक मतलब एक प्लांट्स के साथ या एनिमल्स के साथ रिलेशनशिप में रहना जिसमें बेनिफिट मिले किसी भी को। नेक्स्ट बात करते हैं तो रिप्रोडक्शन कितने टाइप का होता है, तो तीन टाइप का होता है, vegetative, asexual and sexual. Vegetative की बात करें तो तीन टाइप्स होते हैं, फ्रेगमेंटेशन, फिशन और बडिंग। असेक्सुअल में कोनिडिया और जूस्पोर्स, और सेक्सुअल रिप्रोडक्शन की बात करें तो वहाँ पर मिलता है ऊस्पोर्स, एस्कोस्पोर्स एंड बेसिडोस्पोर्स। ये कुछ टाइप्स हैं जिसके कारण से रिप्रोडक्शन करता है एक फंगाई किंगडम में ऑर्गेनिजम्स। जब सेक्सुअल, सेक्सुअल साइकिल के बारे में बात करते हैं तो यहाँ पर तीन पार्ट्स आते हैं, मतलब पहला पार्ट होता है प्लास्मोगेमी जिसके अंदर मेल और फीमेल गेमेट्स फ्यूज होंगे। सेकेंड जो स्टेज आएगी वो होगी कारियोगेमी, जिसके कारण यहाँ पर जो मेल और फीमेल से गेमेट्स आए हैं उसका फ्यूजन होगा जो कहलाएगा टू न्यूक्लियाई। और अल्टीमेटली फ्यूजन होने के बाद में जो फॉर्मेशन बनेगा जाइगोट का वो आता है थर्ड स्टेप में जिसको कहते हैं मियोसिस, जिससे क्या फॉर्म होता है, हैप्लोइड स्पोर, मतलब सिंगल स्पोर प्रोड्यूस होता है।
फंगाई के कुछ टाइप्स के बारे में बात करते हैं तो इसे चार तरीके से इसमें डिवाइडेशन होता है। पहला जो डिवाइडेशन है उसको हम कहते हैं फाइकोमाइसिट्स। अब फाइकोमाइसिट्स कहाँ पर प्रेजेंट है? ये बेसिकली एक्वेटिक हैबिटेट में रहते हैं, मतलब पानी के अंदर प्रेजेंट होते हैं या पानी के अंदर ही रहते हैं। सेकेंड, ये एक और जगह देखने को आपको मिलेंगे, वो है डीकेइंग वुड, मतलब सड़ती हुई लकड़ी के ऊपर, जो कि मॉइस्ट, गीले या ऐसे ह्यूमिड प्लेस में आपको आसानी से मिल जाएगा। इसके अंदर अगर हम असेक्सुअल रिप्रोडक्शन की बात करें तो यहाँ पर सिर्फ असेक्सुअल मोड ऑफ रिप्रोडक्शन होता है, वो भी दो तरीके से। पहला है जूस्पोर, जो मोटाइल होता है, मतलब वहाँ से जूस्पोर एक जगह से दूसरे जगह मूव करके असेक्सुअल रिप्रोडक्शन कर सकता है। और सेकंड है एप्लानोस्पोर, जो कि नॉन मोटाइल होता है। इसका एग्जाम्पल की अगर हम बात करें तो आता है Mucor, Rhizopus, Albugo etcetera. Next fungi के अगर हम टाइप्स के बारे में बात करते हैं तो होता है ascomycetes, which are also known as the sac fungi. इसको एक और नाम से जानते हैं द सैक फंगाई के नाम से। अब ये कितने टाइप से होता है या कितने तरीके से अपना फूड लेता है तो इसको हम डिफरेंट डिफरेंट नाम से जानते हैं, which is known as saprophytic decomposers होते हैं, पैरासिटिक होते हैं और कोर्पोफिलस होते हैं। अब कोर्पोफिलस क्या होता है? ऐसे ऑर्गेनिजम्स जो डंग पे ग्रो करते हैं उनको हम कहते हैं कॉर्पोफिलस। नेक्स्ट बात करते हैं तो सेक्सुअल स्पोर्स इनके अंदर एस्कोस्पोर्स होते हैं जो फ्रूटफुल बॉडी के अंदर डेवलप होते हैं, जिनको हम कहते हैं एस्कोकार्प्स। मतलब एक छोटे से एस्कोकार्प के अंदर क्या प्रेजेंट होते हैं, एस्कोस्पोर्स प्रोड्यूस होते हैं। एग्जाम्पल अगर लें तो न्यूरोस्पोरा, एस्परगिलस और क्लेविसेप्स इनके कुछ एग्जाम्पल्स हैं। अब बात करते हैं हम थर्ड टॉपिक के बारे में फंगाई के, जो कि कहलाता है बेसिडोमाइसीट्स। इनको हम एक और नाम से जानते हैं जिसको कहते हैं द क्लब फंगाई। ये ब्रांच्ड होते हैं और सेप्टेड प्रेजेंट होता है इनके अंदर। नेक्स्ट इज इनका वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन होता है फ्रेगमेंटेशन की मदद से। नेक्स्ट, असेक्सुअल स्पोर्स इसके अंदर प्रेजेंट नहीं होते हैं। और अगर सेक्सुअल रिप्रोडक्शन की बात करें तो वहाँ पर टू वेजिटेटिव और सोमेटिक सेल्स बेसिडियम का फॉर्मेशन करते हैं। बेसिडोस्पोर्स प्रोड्यूस करता है बेसिडियम किसके अंदर? बेसिडोकार्प के अंदर। मतलब बेसिडोकार्प्स के अंदर आपको बेसिडोस्पोर्स मिलेंगे, जिसके कारण आगे जाके डेवलप होगा ये बेसिडोमाइसीट्स के अंदर, मतलब एक फंगाई के अंदर। एग्जाम्पल बात करते हैं तो यहाँ पर दो तीन एग्जाम्पल हैं। पहला नाम है Agaricus, second is Ustilago and third one is Puccinia. अब हम बात करते हैं लास्ट टॉपिक के बारे में इस वीडियो का, जो कि है ड्यूट्रोमाइसीट्स। इसको हम द फंगाई इम्परफेक्ट के नाम से भी जानते हैं। यहाँ पर हमें दो ही टाइप के रिप्रोडक्शन देखने को मिलते हैं, एक होता है वेजिटेटिव टाइप ऑफ रिप्रोडक्शन और एक होता है असेक्सुअल मोड ऑफ रिप्रोडक्शन। यहाँ पर जितने भी ऑर्गेनिजम्स हैं वो सेप्रोफाइट्स या पैरासाइट्स के रूप में प्रेजेंट होते हैं। एग्जाम्पल की जहाँ तक बात करें तो आता है फ्यूसेरियम, अल्टरनेरिया, ट्राइकोडर्मा और कोलेटोट्रिचू। ये लास्ट स्लाइड के अंदर आपको यहाँ पर डिफरेंसेस दिखेंगे बहुत सारे, जिसके अंदर लिखा हुआ फाइकोमाइसिट्स, एस्कोमाइसिट्स, बेसिडोमाइसिट्स और ड्यूट्रोमाइसिट्स। यहाँ पर lower fungi, sac fungi, club fungi और फंगाई इम्परफेक्टी के बीच में डिफरेंट डिफरेंट एग्जाम्पल्स दे रखे हैं। तो यहाँ पर से जो आपको सिंपल लगता है वो आप यहाँ से नोट डाउन कर सकते हैं।